आज हम देखेंगे चतुर्भुज के प्रकारों से संबंधित कुछ साधारण गलतियाँ। साधारण गलती एक, कई बार बच्चों को आयत यानी रेक्टेंगल पहचानने में उलझन होती है। जैसे यहाँ एक चतुर्भुज यानी क्वाड्रिलेटरल दिया है। अक्सर बच्चे यह समझते हैं कि यह एक आयत नहीं है। इसका कारण यह है कि आयत अक्सर इस तरह से दर्शाया जाता है। बार बार इसी प्रकार दर्शाया हुआ देखने के कारण उनकी धारणा बन जाती है कि यदि चतुर्भुज इस प्रकार है तो वह एक आयत है, अन्यथा नहीं। चूँकि यह आकृति उनके समझ के आयत जैसी नहीं है, इसलिए वे समझते हैं कि यह एक आयत नहीं है। सही समझ है कि आयत की सम्मुख भुजाएँ यानी अपोजिट साइड्स समांतर यानी पैरेलल और बराबर होती है और सभी कोण समकोण यानी राइट एंगल होते हैं। इस समझ के साथ हम अलग-अलग प्रकार से आयत बना सकते हैं। यहाँ हम देख सकते हैं कि दी आकृति में आयत के सभी गुण हैं, इसलिए यह एक आयत है। साधारण गलती दो, अब इस आकृति को देखिए, क्या यह एक वर्ग यानी स्क्वायर है? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं, यह एक वर्ग है। कुछ बच्चे इसे एक वर्ग नहीं समझते। वे सोचते हैं कि एक वर्ग की भुजाएँ कागज या स्क्रीन के किनारों से समांतर होती है। यहाँ दिए चतुर्भुज के भुजाएँ स्क्रीन के किनारों को समांतर नहीं है, इसलिए वे समझते हैं कि यह वर्ग नहीं है। ध्यान रहे, किसी भी चतुर्भुज को सिर्फ देखकर पहचानने की विधि गलत है। चतुर्भुज को सही रूप से पहचानने के लिए हमें विभिन्न चतुर्भुजों के गुणों की समझ होना आवश्यक है। जैसे यहाँ हम देखते हैं कि सभी भुजाएँ बराबर है, सम्मुख भुजाएँ समांतर है एवं सभी कोण समकोण है, इसलिए हम कह सकते हैं कि यह एक वर्ग है। इसलिए किसी भी चतुर्भुज की गुणों से पहचान करना सही है। साधारण गलती तीन, क्या एक वर्ग एक आयत भी है? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। कुछ बच्चे यह सोचते हैं कि एक वर्ग एक आयत नहीं है, क्योंकि वर्ग आयत जैसा नहीं दिखता। ध्यान रहे, हम गुणों के आधार पर चतुर्भुज की पहचान करते हैं, न कि सिर्फ देखकर। आयत की तरह ही वर्ग की सम्मुख भुजाएँ यानी अपोजिट साइड्स बराबर एवं समांतर होती है तथा आयत की तरह वर्ग के सभी कोण भी समकोण होते हैं, इसलिए एक वर्ग एक आयत ही है। क्या एक आयत एक वर्ग भी है? नहीं, ऐसा जरूरी नहीं। वर्ग की सभी भुजाएँ बराबर होना अनिवार्य है, लेकिन आयत की सिर्फ सम्मुख भुजाएँ ही बराबर होती है, इसलिए एक आयत वर्ग नहीं हो सकता। ध्यान रहे, एक वर्ग एक आयत जरूर होता है, लेकिन एक आयत एक वर्ग नहीं हो सकता।
साधारण गलती चार, क्या यह कथन सही है? हर वर्ग एक समचतुर्भुज यानी रोम्बस होता है और हर एक समचतुर्भुज एक वर्ग होता है। आइए हम यह कथन सत्य है या असत्य, यह पता करने के लिए पहला कथन देखते हैं। इस कथन को समझने के लिए हम एक वर्ग बनाएँगे। दिए गए चित्र की भुजाएँ हम रूलर की सहायता से मापे तो हम इन्हें समान लंबाई की पाएँगे। इसके सम्मुख भुजाएँ भी समांतर है। यह दोनों भी समचतुर्भुज की अवधारणाएँ हैं। इससे हम यह कह सकते हैं कि हर एक वर्ग समचतुर्भुज होता है। आइए अब दूसरे कथन को देखें। इस कथन को समझने के लिए हम एक समचतुर्भुज बनाएँगे। इस चतुर्भुज को मापने पर हमें यह ज्ञात होगा कि इसकी भुजाओं की लंबाई समान है और सम्मुख भुजाएँ भी समांतर है, लेकिन हम यह पाएँगे कि इसके कोण समकोण नहीं है। क्योंकि उपरोक्त दो अवधारणाओं के अलावा वर्ग के चारों कोण समकोण होते हैं मतलब यह आकृति वर्ग नहीं है मतलब दूसरा कथन असत्य है। बच्चे समचतुर्भुज और वर्ग की अवधारणाएँ अच्छे से पता न होने के कारण चतुर्भुज का प्रकार पहचानने में गलती करते हैं और गलत कथन करते हैं। इससे हम यह कह सकते हैं कि हर एक वर्ग समचतुर्भुज तो होता है, लेकिन हर एक समचतुर्भुज वर्ग नहीं होता। तो आज हमने देखी चतुर्भुज के प्रकारों से संबंधित कुछ साधारण गलतियाँ।